मुख्य मंत्री बनने रिजिनल पाटी बनाने नहीं आये हैं एक नई देवस्था खरी करने आये हैं बिहार में विकल्ब के अभाव में कई बार आपको गलस वरस्थाचारी गलस लोगों को भी भोट करना पड़ता है विकल्ब बनना चाहिए तो बात पताईए कि बिहार में नया विकल्ब बनने का प्रयास होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए आपका ये आशिरवाद चाहिए कि जिस इमानदारी से इसको पूरा करें आपकी जो आसा पेख्षा है आपके साथ कभी धोखा नहो और नहोने दे इस बात के लिए एक बार हाँ तुझा कर आशिरवाद दीजिए आपका आशिरवाद में आए हैं इसलिए ये पध्यात्रा कर रहे हैं कि समास के वह मस्क के अच्छे लोगों को निकालने जो मिलकर विकल्प बनाए उसी विकल्प से विहार से गरीबी दूर होगा उसी विकल्ब से विहार में ब्रस्ताचार खतम होगा, उसी से बेरोजगारी खतम होगा जन्चुराज का पहला संकल्ब है, अगर जन्ता ने मौका दे दिया जन्ता की सरकार बन गई तो साल भर के अंदर, जतना लोग यहाँ पर रोजगार धून रहा है, जतना बाहर चला गया है, उसको बुलाकर यहीं पर 15,000 से 20,000 का रोजगार का बेवथा किया जाएगा जतना बखेडा, हमारे साथ रही है, हमारे बात आपिन है, तो हम उनको हाथ जोड़े कि नाये सोर अब फिर फिर सी आर्थर कू किया नाई है बिहार में दो ये गो दल है, ये गो है आर्जेडी लालू जी, ये गो है भाजपा मोदी जी, आप बीच में पेंडूलम के तरह जूलते हुए हैं निकिस कुमार तो अभी जूल के भाजपा के ओर, अकभी जूल के आर्जेडी के ओर अब अज़र सिंता एक बाद के हम बुख्य मंतरी बनल रही, बाकी भीहार में जोन जिकराद जोन करेगवाभाई करो लालू यादों की एक ही चिंता है, हम और हमारा परिवार हमारा बर्चस्व बना रहे, यादों कहीं हम से छिषक न जाये, मुसलिम कहीं हम तो छोड़ न दे, हमारा पर्चस्व बना रहे बाकी बिहार में जो देखा होगा देखा जाएगा आप मोदी जी का एक चिंता है भाजपा का 30 गो पाई 35 गो एमपी जिता के हम रुबा भेज दिहीं जा अब बाकी बिहार तो बढ़ लेगा पिछड़ा एस्टेट तो रहो भया आपने में तीने तरीके से आप गरीवी से निकल सकते हैं या तो सिक्षित होकर नौकरी पा लिजिए खेती करके बढ़ियां पैसा कमा लिजिए अचाहे उद्योग धंडा कुछ करके कमा लिजिए समाज को समता मूलक दो तरीके से बनाया जा सकता है सब की तरक्की हो सब अच्छा हो जाए और नहीं तो दूसरा तरीका है कि किसी को अच्छा मत होने दो सब को दबा के गरीबे रखो तो निकिस कुमार वही सब को गरीब बना के समता मूलक समाज बना दिये सब कर दो सब को सब कर दो सब कर दो झाल झाल